दोस्तों, झटका लगा हम सबको ये बात सुन करके जब पता लगा कि रोली विंकलर नहीं आने वाले। न्यूज़ तो बाहर थी करीबन दो दिन पहले से, लेकिन रोली ने अपना कंफर्मेशन कल ही दिया शाम के करीब। अब आप पूछोगे इतना लेट क्यों मैं वीडियो को ला रहा हूँ अगेन। इस बार रीज़न कुछ और है भाई, इस बार सर्जरी हुई थी मेरी एक माइनर सी पैर के अंदर, तो मुझे रेस्ट करने के लिए कहा गया था। सही बोलूँ तो मैं खुद इस डाउट में था कि इस अपडेट को अब डालने का कोई मतलब बनता है कि बिल्कुल बेकार है। मैं भी जानता हूँ आप लोगों को अभी सब पता है ऑलरेडी, लेकिन फिर भी बहुत लोग चाहते हैं कि न्यूज़ है इसको शेयर करना ज़रूरी है, ज़रूर चाहिए शेयर करना। तो बिल्कुल रोली विंकलर ने जैसे ही कल अनाउंस करा ना ये कि वो ओलंपिया में नहीं आने वाले हैं, तो दिल टूट गया सब लोगों का। और सही में क्योंकि विंकलर का इस बार का प्लान कुछ डिफरेंट था। इस बार हो क्या रहा था कि वो आने वाले थे टर्की से यूएस में, तो कई सारे एथलीट्स ने ऐसा रूट लिया है, ये बताया जा रहा है। इसका एग्जैक्ट रीज़न क्या है, मे बी कुछ ट्रैवल रिस्ट्रिक्शंस डायरेक्टली उनको रही होंगी अगर वो सीधा उठ कर के कुवैत से जाते यूएस में, तो इसलिए वो टर्की से घूमते हुए आ रहे थे। वहाँ पर उनको पकड़ लिया गया, रोक लिया, कोविड नाइन्टीन टेस्ट वगैरह होता ही है, पॉजिटिव निकल गए रोली विंकलर, और ऐसे में उनको नहीं जाने दिया गया। उन्होंने काफ़ी तरह से कन्विंस शायद किया होगा जो उन्होंने पोस्ट में लिखा है, और ऑब्वियसली करते भी क्यों ना भाई, इतने लंबे टाइम से प्रेप कर रहे हैं, पूरी पूरी कोशिश तो वो करेंगे ही ना कि उनको जाने दिया जाए। लेकिन आपको भी, हमें भी मालूम है कि फिर अलाउ नहीं करेंगे वो लोग। वो एक चीज़ होती है ना यार कि रूल्स आर रूल्स, तो नहीं जाने देंगे। बहुत लोग हम में से सब लोग नाराज़ हो गए जब ये चीज़ हमें मालूम हुई, क्योंकि वो इस साल कुछ डिफरेंट लाने के लिए कह रहे थे और दिख रहा था उनकी फिजिक को देखते हुए कि किस तरह एक स्मॉल मगर एक टाइट वर्जन वो लाने की पूरी तैयारी में थे। काफ़ी शायद बैलेंस्ड वर्जन होता क्योंकि अब लेग्स उनके बड़े दिखने लग गए थे। ये चीज़ बहुत अच्छी लग रही थी काफ़ी लोगों को। हालांकि मैंने इसके ऊपर थोड़ा सा क्रिटिकल होकर के चीज़ बोली थी कि क्योंकि हमें बड़ा विंकलर देखने की आदत है, बड़ा वर्जन उनका देखा है, तो छोटे में शायद वो मज़ा ना आए। जो भी था यार, सबके अपने अपने कुछ ओपिनियंस तो थे। यही तो मज़ा होता है कि एक तरफ से कुछ बोला जाता है, दूसरी तरफ से कुछ और बोला जाता है, और फिर मज़ा आता है स्टेज पर कि एथलीट किसकी साइड पर जाता है। अभी वो सब हमसे छीन लिया गया ऐसा लग रहा है। यार देखो विंकलर कुछ भी है, पिछले साल एक डिफरेंट चीज़ उन्होंने दिखाई थी कि वैक्यूम हिट कर गए थे। उससे पिछले साल एक इंक्रेडिबल कंडीशनिंग उन्होंने दिखाई थी, ओलंपिया में थर्ड प्लेसिंग लेकर आए। इस साल कुछ नया करने की फिराक में थे। वो सब सारा एक्सपीरियंस एक होता है ना, बिल्कुल रुअन हो गया हम सबका। अब नीचे कमेंट्स भी बहुत सारे लोगों के आए, एथलीट्स के, इनके के अलग अलग एथलीट्स ने। हार्डी शुपर ने बोला कि भाई मैं इस चीज़ को समझ सकता हूँ जो आपके साथ में हुआ है। आफ्टर ऑल उन्होंने वो चीज़ लगातार चार साल फेस करी है, अभी तक भी डाउट में है वो। बिग रैमी ने ये बात बोली क्योंकि वो इस साल कंपटीशन से बाहर हो गए थे जब उनको लास्ट कंपटीशन खेलना था, कोविड पॉजिटिव थे। अब रोली लेकिन ओलंपिया से ही बाहर हो गए हैं, तो उससे ज़्यादा बड़ी चीज़ उन्होंने फेस करी। सब एथलीट्स ने नीचे अपना बताया और उनको पॉजिटिव करने की कोशिश करी, बोला कि अब ट्वेंटी ट्वेंटी वन में आप आना, ये चीज़ अब आप दिमाग से निकालने की कोशिश करो। होता है यार, लेकिन एकदम से वो चीज़ जाती नहीं है, दिमाग तो ख़राब हो ही जाता है, चाहे कोई भी एथलीट हो, इतना लंबा प्रेप, इतना कुछ डिफरेंट करा हुआ, सब बेकार हो जाता है। खैर ये चीज़ हुई रोली विंकलर के साथ में, और सही में बहुत ख़राब लगी। बाकी एक चीज़ अगर देखी जाए, देखो अगर नॉर्मल साल होते हैं, सब लोग इसी तरह से करते हैं आमतौर पर एक हफ़्ते पहले उठ करके यूएस चले जाते हैं, वहाँ पर फिर अपनी पीक वीक करते हैं, ओलंपिया के लिए तैयार होते हैं, बिल्कुल ठीक प्रोसीजर होता है। बट इस बार क्योंकि कोविड था तो I think कुछ प्लान में चेंज ज़रूर करना चाहिए था सभी एथलीट्स को। सोच के देखते हैं यार, अगर ये चीज़ उन्होंने पंद्रह दिन पहले करी होती तो ज़ाहिर है तब तक कोरोना पॉजिटिव तो नहीं होते, ये बात सोचने वाली है। और अगर तब वो कोविड पॉजिटिव निकल जाते तो अब नहीं निकल पाते, अब उनको जाने दिया जाता। तो ये एक चीज़ है जो मुझे लगता है कि कुछ कुछ एथलीट्स ने ये अप्रोच ज़रूर रखी होगी, बाकी सबने नहीं रखी है। सोचने वाली बात है, एंड टाइम पर आपके साथ में प्रॉब्लम आ जाए कि आप कोविड पॉजिटिव निकल जाओ, आप कैसे जा सकते हो? यूएस बॉर्डर्स आप क्रॉस ही नहीं कर सकते। अब एक बार यूएस में पहुँच गए, वहाँ पर कोई प्रॉब्लम हो जाती है तो ठीक है, फिर भी कुछ ना कुछ करके पहुँचा जा सकता है ऑरलैंडो तक, फ्लोरिडा में जहाँ पर ओलंपिया हो रहा है, बट आप यूएस में एंटर ही नहीं कर पाए ना। यहाँ पर ये मुझे लगता है कि एक डिफरेंट अप्रोच सारे एथलीट शायद रख सकते थे। I think कुछ ने रखी होगी, ज़रूर रखी होगी, खुद को बिल्कुल सिक्योर करने के लिए कि वो किसी भी तरह अमेरिका में लैंड कर जाएं, क्योंकि हर साल तो ये होता है भाई आपको कोई रोक ही नहीं सकता, वीज़ा तो लगेगा ही आपका, एक्सेप्ट ईरानियंस। पर इस बार कोविड रोक रहा था, साफ चीज़ है। अभी रैमी को देखा, बारह दिन पहले वो जाकर बैठ गए हैं यूएस में, तो उनको पता है उनके साथ हो चुका है हादसा पहले, और चाहते तो ब्रेंडन करी के साथ ही आ सकते थे। अब करी भी ऐसी है, बिल्कुल आखिरी टाइम पे हमने देखा कि आए हैं, वही टर्की वाला रूट इन्होंने भी लिया होगा जहाँ तक है, आ, क्योंकि ये तो वहीं ऑक्सीजन में ट्रेन करते हैं रोली के साथ। अब फॉर्चुनेटली करी आने में कामयाब हो गए, अगर वो भी मान लो कोविड पॉजिटिव निकल जाते, उनका टाइटल तो गया था फिर डिफेंड करने से। तो सही में यार दिल टूट गया ये चीज़ सुन करके। विंकलर अगले साल दिखेंगे, क्योंकि आज से पहले हमने कभी भी एक साल भी ऐसा गया कि रोली विंकलर ने ओलंपिया मिस करा हो, नहीं गया। बहुत मज़ा आने वाला था हम सब लोगों को। खैर उम्मीद करते हैं विंकलर पॉजिटिव रहे और कोरोना के केस में नेगेटिव रहे। बिल्कुल प्रे करते हैं कि वो ठीक हो जाए जल्दी से जल्दी। और बस पहले तो वही ज़रूरी है, क्योंकि कोरोना सब पे अलग अलग सिम्टम्स शो करता है, ये बात हम सब जानते हैं। तो प्रॉब्लम यही है कि वो कम्पीट नहीं कर पा रहे। I think ज़्यादा बड़ा इशू ये है। खैर अब हम विंकलर के लिए अगले साल का वेट करेंगे, अच्छे से आओ, बढ़िया तरीके से, फुल रिकवरी और सब कुछ जैसा चाहते हैं उसी तरीके से हमें ये अगले साल दिखे। कोई प्रॉब्लम नहीं होगी ये बात बोलने में अगर विंकलर मिस्टर ओलंपिया बन जाते हैं। I think fans ये भी देखना बिल्कुल चाहते हैं 2018 में ज़रूर, और 2019 में तो बहुत लोग चाहते थे। तो बस यही था दोस्तों इस वाले अपडेट में। बाकी अगर अगले अपडेट की ओर चलें, अगला अपडेट भी आता पीपल्स चैम्प से जुड़ा हुआ, यानी कि हाडी शुपन। इतना सस्पेंस बना हुआ है ना इनकी स्टोरी में, जितना कि हमारी हिंदी फिल्मों में भी नहीं होता होगा। इतने ज़्यादा क्वेश्चन मार्क्स आ रहे हैं इनके हर एक स्टेटस पे, हमेशा क्वेश्चन मार्क आ रहा था कि आएंगे नहीं आएंगे तो भी, और आएंगे तो भी, मतलब क्या दिमाग लगाएं और क्या क्या सोचे, बिल्कुल समझ से बाहर है। क्योंकि अभी एक और अपडेट आ रहा है जिसमें कि कंफर्म हो चुका है बिल्कुल कि हार्डी शुपन आने वाले हैं। एक इंस्टाग्राम पे पर्सनैलिटी है निक ट्रिगी लिए सैरम्स वगैरह बेचते हैं, तो उन्होंने कंफर्म करा है। अब वही एक न्यूज़ जो है वो हर एक अलग अलग इंस्टाग्राम पेजेस पर चल रही है, तो ऐसा लगता है मानो बहुत सारे लोग कंफर्म कर रहे हो, पर पीछे से सोर्स एक ही होता है, तो वो वाली अभी चीज़ है। लेकिन अगर इस चीज़ के ऊपर भरोसा करा जाए तो हार्डी को वीज़ा मिल चुका है। अगर हार्डी शुपन की ऑफिशियल कंफर्मेशन की बात करी जाए, नहीं आई है अभी तक भी। उनकी तरफ से तो एक ये वीडियो आई थी जो मैंने चला दी आपके सामने, लेकिन ज़्यादातर जो चांसेस है वो है हाँ के, ऐसा लगता है, सिर्फ लगता है, होने का कुछ गारंटी नहीं है। <laughs> अभी हार्डी ना शादी में उस आखिरी बाराती की तरह हो चुके हैं जिनका इंतज़ार पूरी बारात कर रही है। तो ज़्यादा इसको नहीं खींचेंगे दोस्तों, इसके बाद चलते हैं डायरेक्टली अब अगले अपडेट की ओर। तो ब्रैंडन करी का अभी जो अपडेट निकल करके आया है, पूरी फिजिक तो हमने देख ली थी उनकी, जो फ्लैट काफ़ी फ्लैट फ्लैट से दिख रहे थे, काफ़ी स्मॉल दिख रहे थे, वेस्ट बहुत छोटी दिख रही थी और कुछ लोगों को इम्प्रेसिव लगी, आ, कुछ लोगों को बिल्कुल भी नहीं लगी। तो अभी उसके ऊपर मैं कमेंट नहीं करूँगा because वो फिजिक एकदम फ्लैट थी। लेकिन अभी करीब मुझे लग रहा है काफ़ी राउंड राउंड हमें दिखाई दे रही है because obviously वो पीक वीक के अंदर चल रहे हैं, बहुत अच्छे दिख रहे हैं। साफ चीज़ अगर बोलूँ तो I think अपने तरीके से अपने बेस्ट वर्जन की ओर वो बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं। उनके आर्म्स के अंदर जो सेपरेशन है, मसल्स फाइबर्स हैं, वो विजिबल होने शुरू हो गए हैं क्योंकि बॉडी ठीक तरीके से पीक कर रही है। देखते हैं कि कहीं वो ओवर पीक ना कर जाएं जो पिछले साल कर गए थे, वो तो उसी दिन पता लगेगा। बाकी अभी तक एकदम ऐसा लग रहे हैं कि पिछले साल से मच इम्प्रूव्ड वर्जन वो इस वक्त सिर्फ इसी फ़ोटो को देख करके कहा जा सकता है कि लग रहे हैं। नेक्स्ट अपडेट दोस्तों RYAN TERRY की तरफ से आता है। कवर करा था मेंस फिजिक, हाँ बिल्कुल जानता हूँ, लेकिन RYAN TERRY इतने इंक्रेडिबल लगेंगे ये उम्मीद नहीं थी सही में। कुछ लाइटिंग का कमाल ज़रूर है, ये बात मानने वाली है, लेकिन फिर भी इतने ज़्यादा टाइट दिख रहे हैं ना। कल एक्चुअली पूरी उनकी मैंने फुटेज देखी थी Olympia में पिछले साल, कितने इंक्रेडिबल लग रहे थे। आ, कुछ बात ही मतलब अलग है, टेरी में वो चीज़ दिखेंगे ही दिखेंगे, लेकिन ना उनके एप्स जो हैं, उनके ऑब्लिक्स जो हैं, वो बहुत ही स्टैंड आउट कर देते हैं उनको पूरे लीग के अंदर। फिलहाल वो चीज़ अभी से उनकी काफ़ी अच्छी दिख रही है। अभी दो तीन दिन जैसे कि हम जानते हैं बचे हैं, पता नहीं और कितने ज़्यादा ये श्रेडेड हमें दिखने वाले हैं स्टेज पर, क्योंकि पीक ये हिट करते हैं, इस बात में कोई दोहराई नहीं, हर बार कंसिस्टेंटली ऑन आते हैं स्टेज पर। और इस वक्त ये एकदम टाइट, एकदम हार्ड, सेपरेटेड, स्ट्राइटेड ऐसी इनकी फिजिक दिख रही है। तो मज़ा आएगा देख करके, एकदम टाइट टाइट जैसी इनकी फिजिक दिख रही है, ऐसा ही स्टेज पर दिखें और I think दिख ही जाएंगे। तो ये सारे के सारे दोस्तों इसमें अपडेट्स थे। अगला अपडेट, अब जैसे कि हम लोग थोड़ा बहुत वुमेंस डिवीजन को भी कवर करते हैं, तो ये आता है वुमेंस फिजिक ब्यूटी की ओर से शनीक ग्रांट। तो अभी अगर वुमेंस बॉडी बिल्डिंग की बात करी जाए और वुमेंस फिजिक की बात करी जाए, दोनों बहुत क्लोज क्लोज हैं और वुमेंस फिजिक में ये टॉप पर चल रही हैं। और इनके शोल्डर सही में लगता है कि ओवर डेवलप्ड है, जो कि इनको एक्चुअली में एक बहुत ही वाइड we taper वाली लुक देते हैं। वेस्ट इतनी स्मॉल है और लेग्स इनके कितने ज़्यादा सेपरेटेड आते हैं, स्ट्राइशंस, क्रॉस स्ट्राइशंस दिखते हैं। तो इनकी जो फिजिक है पूरे वुमेंस फिजिक डिवीजन में एकदम स्टैंड आउट करती है। और अभी तो इनकी एक टक्कर में कोई भी नहीं है। इस साल देखना होगा कि क्या इनको कोई हरा पाता है, इनकी जगह कोई लेता है। और अभी एज कुछ ज़्यादा नहीं है, सिर्फ चौबीस साल की एज है इनकी। बाकी वुमेंस बॉडी बिल्डिंग भी है, जहाँ तक है इनका उनसे कंपेयर पूरा करा जाएगा। और शनी ग्रैंड का मुझे लगता है काफ़ी सारी वुमेंस बॉडी बिल्डर्स को ये वैसे भी हरा देती होंगी ईजिली। बाकी बस यही थे दोस्तों इनके सबके करंट अपडेट्स। और इस वक्त पर अगर देखा जाए तो हाँ, बिग रैमी पहुंच चुके हैं ऑरलैंडो में, आपने वाली फ़ोटो देखी होगी एयरपोर्ट वाली। बाकी दूसरी ये मैं आपको दिखा देता हूँ, ये भुवन चौहान ने एक्चुअली अपलोड करी थी, तो उनकी स्टोरी में बिग रैमी ये कर रही हैं स्टेयर मास्टर्स।
सबके सब भाई कार्डियो करने में लगे हैं अभी और इसके बाद ये बंद कर देंगे, फिर धीरे धीरे करके कार्बिंग अप करेंगे और स्लोली फिर वाटर बॉडी से निकालेंगे। मतलब ये नॉर्मल प्रोसीजर है जो सब करते हैं। बाकी रैमी के लिए देखना होगा, कहीं वो इस प्रोसीजर को करना ही ना भूल जाए, फिर वो वाटर ही आ जाए स्टेज पर। तो बिल्कुल अब वो इस साल श्रेडेड आने के प्लान में है मतलब वही पुरानी बातें याद आती, पहले भी बोला था। खैर, उन चीज़ों को छोड़ते हैं, यहाँ पर अच्छी चीज़ों की उम्मीद करते हैं इस साल के ओलंपिया के लिए। यहीं पर ये दोस्तों इस चीज़ को एंड करते हैं हम लोग। मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड, गुड बाय, शुक्रिया।